Welcome back to TRENDSWIND NEWS. Bharat की मशहूर नर्तकी और चरित्र अभिनेत्री के रूप में जानी जाने वाली minoo mumtaz का आज बर्थ एनिवर्सरी है। दोस्तों, आज इस उपलक्ष्य में हम आप के साथ कुछ इनकी यादों की कहानियाँ शेयर करने वाले हैं। आइए दोस्तों, तो हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। minoo mumtaz एक भारतीय अभिनेत्री थीं। वह भारत के मशहूर कॉमेडियन महमूद की बहन थीं और महमूद अली फिल्म परिवार का हिस्सा थीं। minoo mumtaz 1950 और 1960 के दशक की कई हिंदी फिल्मों में मुख्य रूप से एक नर्तकी और चरित्र अभिनेत्री के रूप में दिखाई दी। इनका जन्म स्थान मुंबई था। 26 अप्रैल 1942 में इनका जन्म हुआ। मृत्यु की जगह और तारीख 23 अक्टूबर 2021, टोरंटो, कनाडा। इनके भाई अनवर अली, महमूद अली, उस्मान अली, हुसैनी अली, खैरुनिसा अली। इनके बच्चे गुलनाज, शहनाज आदि। दोस्तों, महज 13 साल की उम्र में हिंदी सिनेमा में जगह बनाने वाली मीनू के पिता mumtaz अली भी बॉम्बे टाकीज के मशहूर एक्टर थे। ये हिंदी सिनेमा के शुरुआती उन लोगों में शामिल हैं जिनको बॉयकॉट किए जाने की मांग की गई थी। जब आर्थिक तंगी से जूझ रही मीनू ने अपने सगे भाई महमूद के साथ फिल्म में रोमांस किया तो लोग भड़क कर उन्हें फिल्मों से हटाने की मांग कर रहे थे। इसके बावजूद मीनू ने काम करना जारी रखा। minoo mumtaz का असली नाम मलिकुन्निसा अली था। दोस्तों, minoo mumtaz बेहद सुंदर और बोल्ड हुआ करती थी। वहीं डांस में भी ये माहिर थीं। इनके नाम पर mumtaz अली नाइट नाम का एक शो चलता था। मीनू लगातार फिल्म स्टूडियो के चक्कर काटा करती थी। ऐसे ही एक बार फिल्म मेकर नानू भाई वकील ने मीनू को देखते ही अपनी फिल्म सखी हकीम 1955 में काम दे दिया। मीनू की मां उनके फिल्मों में जाने के सख्त खिलाफ थीं, लेकिन खुद एक्टर और डांसर रहे पिता mumtaz मान गए। उन्होंने कहा था, मछली का बच्चा मछली ही बनता है, झींगा नहीं। minoo mumtaz के बड़े भाई और कॉमेडियन महमूद ने मीना कुमारी की बहन मधु से शादी की थी। ऐसे में मीनू की भाभी की बहन मीना कुमारी ने उनकी काफ़ी मदद की थी। जब minoo mumtaz फिल्मों में आईं तो मीना कुमारी ने ही उनका नाम मलिकुन्निसा से minoo mumtaz किया था। सन 1956 की फिल्म सीआईडी के गाने बूझ मेरा क्या नाम रे मीनू की परफॉर्मेंस काफ़ी पसंद की गई। उस समय मीनू महज चौदह साल की ही थीं। आगे मीनू हावड़ा ब्रिज उन्नीस सौ अट्ठावन, कागज़ के फूल उन्नीस सौ उनसठ, चौदहवीं का चांद उन्नीस सौ साठ, साहेब बीवी और गुलाम उन्नीस सौ बासठ में नजर आई। यहूदी, ताजमहल, घूंघट, घराना जैसी फिल्मों में भी मीनू ने अहम किरदार निभाए। सन उन्नीस सौ अट्ठावन में आई फिल्म हावड़ा ब्रिज के गाने गोरा रंग चुनरिया काली में minoo mumtaz को रोल मिला। सोलह साल की मीनू को घर की देखरेख के लिए काम की ज़रूरत थी तो वो मान गईं, लेकिन इसी गाने में उनके सगे भाई बड़े भाई महमूद उनके पार्टनर थे। इस गाने में दोनों एक दूसरे के साथ रोमांस करते दिखे। फिल्म रिलीज हुई तो लोग हैरान रह गए। फिल्म रिलीज के बाद मीनू विवादों से घिर गईं। कई लोगों ने भाई बहन को फिल्मों से हटाने की मांग की। लोग ये कहते हुए सड़कों पर उतर आए कि आखिर सगे भाई बहन रोमांस कैसे कर सकते हैं, लेकिन समय के साथ ये बात भी दब गई। एक दिन मीनू अपने परिवार के साथ मद्रास गई हुई थीं। वहां उनकी एक मुस्लिम परिवार से मुलाकात हुई। दोनों परिवारों के बीच बातों का ऐसा सिलसिला निकल पड़ा कि उन्होंने अपने बच्चे की शादी करवाने का फैसला किया। minoo mumtaz की शादी फिल्म डायरेक्टर एस अली अकबर से तय हो गई। शादी के बाद मीनू को फिल्मों में काम करना छोड़ा छोड़ना था, लेकिन उनके पास उस समय उनके पास फिल्म जहां आरा और पालकी जैसी कई फिल्में थीं। उन्नीस सौ तिरसठ में मीनू ने अली अकबर से शादी कर ली और बाद में वादे के अनुसार ये फिल्में पूरी की। फिल्म जहां आरा और पालकी की शूटिंग के समय minoo mumtaz प्रेग्नेंट थीं। फिल्म पालकी बनने में पूरे चार साल लगे, जो उन्नीस सौ सड़सठ में रिलीज हुई। जब तक मीनू फिल्में छोड़ चुकी थीं। फिल्म की शूटिंग करते हुए ही उनके दो बच्चे एजाज और महनाज हुए। मीनू ने आठवें महीने की प्रेगनेंसी के साथ ही फिल्म की शूटिंग की थी। मीनू को दिक्कत तो थी, लेकिन उन्होंने आखिरी फिल्म पूरी की। प्रेगनेंसी के साथ शूटिंग करने के लिए डायरेक्टर ने ऐसे सीन डाल दिए जिसमें उन्हें ऑन स्क्रीन प्रेग्नेंट लगना था। minoo mumtaz और अली अकबर के चार बच्चे हुए। एक बेटा एजाज और तीन बेटियां शहन महनाज, शहनाज और गुलनाज। शादी के बाद मीनू ने इंडस्ट्री के बाद देश भी छोड़ दिया। शुरुआती कुछ समय वो कुवैत में रहीं और फिर टोरंटो जाकर बस गईं। करीब दो हज़ार तीन के आसपास एक रोज़ मीनू की आंखों के सामने अंधेरा छा गया और वो बेहोश हो गईं। मीनू ने लोगों को पहचानना बंद कर दिया और उनकी याददाश्त चली गई। अस्पताल ले जाया गया तो डॉक्टर्स ने परिवार को बताया कि उन्हें दिमाग में चार इंच का ट्यूमर है और ये पिछले पंद्रह सालों से बढ़ रहा है। और उनकी हालत बिगड़ने पर बॉम्बे के डॉक्टर झा ने उनका ऑपरेशन किया। घर वाले मीनू की हालत देखकर घबराए हुए थे। बच्चों ने तो ये सोचकर अलविदा कह दिया था कि माँ अब ठीक नहीं हो सकेंगी, लेकिन जैसे ही उनका ऑपरेशन हुआ। वो होश में आते ही सबको पहचानने लगी। मीनू को लगा कि वो मौत के मुंह से बाहर आई हैं। ठीक होने के बाद मीनू परिवार के साथ टोरंटो में ही रहीं। कुछ सालों में उनके बच्चे भी बड़े हुए और सबने अपने अपने घर बसा लिए। minoo mumtaz के परिवार का कोई सदस्य फिल्मों में नहीं आया। मीनू साल में एक बार भारत जरूर आती थीं। बॉम्बे, पुणे, बेंगलुरु में घर में घर ले रखे थे, वहां वो आकर रुका करती थीं। भारत आकर वो फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोगों से भी जरूर मिलती थीं। उनके बड़े भाई महमूद अली के बेटे लक्की और अली जाने माने सिंगर थे। भारत दौरे के समय वो लकी के पास बेंगलोर जाया करती थीं। 23 अक्टूबर 2021 को minoo mumtaz का उन्यासी साल की उम्र में निधन हो गया। उस समय मीनू टोरंटो कनाडा में रहती थीं। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। चैनल पर अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो पसंद आने पर उसे लाइक बटन के साथ सबमिट करना ना भूलें। धन्यवाद।